मेरा राजक्रपूर से बंचे है शालेज दर्शी ने आपके इस्टूडियो में कराया उस सब्सक्राइब हमारे बीच कोई ज्यादा बात्चीत नहीं हुई योकि शालेज दर अप्री फिल्म का एक आउटो बीदा और सागर के बीच एक छोटे गाव में करना चाहते थे उसके लिए नो डेट्स बांगने के सब्सक्राइब है तो इसलिए तीस्टी कसम के बारे में बात्चीत चल रही थी तो मेरी उसे बात्चीत नहीं हुई लेकिन तीस्टी कसम की यह जो शूटिंग हुई है नाउन है वो दस दिन मैं राजकपूर के साथ रहा और मुझे उनको जानने का आउसर प्रात हुआ राजकपूर को पढ़े लिखे लोगों से मिलना बहुत अच्छा लगता था क्योंकि वो स्लम तो बैटरी खेहित है और किताबे पढ़ते रही थे खुझते थे तो या तुपी पढ़े तो किताब खुझते थे तो उनको हमेशा किसी किसी शिक्षित में साइब लगती के प हंता संग करें तो बहुत पर संगे सिद् अब कि उनके अधिकाण सीफित्वों की खुझता अन५ा कि अबीध हम Europ बहुत निए आपके पत्रशा में फिल्म में खुझता के मैंपी औरको बेमोर मिखते थे तो उनके साथ, उनके जो लेखत कि उनके साथ जोडे, वो हमिशन बहुत पढ़े लिखे लोग थे, और आज कर्मीं को पढ़े लिखे लोगों की संगत करना बहुत पसंद था, जारा जाओं। तो तीसरी कशन की शूटिंग, जिस छोटे में गाहों में, वो गाह के खुल आबादी कील्स होती है, उस गाहों में है, उस गाहों में है, उसकी शूटिंग चलाइए. तो शूटिंग की विवस्था में लगे हुए थे, राजकबूर के साथ रहने का मुझे आउसर दिया गया था, और फिर राजकबूर नौन विजिते में निचे और शराभी में निचे, तो उत्रवाई बटे तो शराभ के खुटे में नौन देखा विजिते, तो इसलिए हमारी जो बेल मुदाफात कोई, तो सबसे पहले भोजन की ही बात हुए और उनको जितना भोजन करने का शौक था, जितना भोजन करने का शौक मुझे भी राहा है, उनके घरपे डागिन के लगा है, मिनिमम चार सबजिया और बांस, बश्री, चिकर नियो होना चीए, लेक कि दो तरह की दाल आवशक थी, वो हरेशा है पंजाबी कहते थे, खाओ दाल जरी निदे नाल, उसका मतना जेता है कि गरीवी के लगाना पी दाल तो मिली जाएगी, ये भुलगा मसली, ये मिले ये दा मिले, तो रासाब को ये अन्वान नी होगा, एक ऐसा भी दोर आएग कि दीदा 6 और ही पसे हा जाएगी, आप आवमा में ये राएगीdefined में है जे बाभवानाएगी कि दोर